सभी को नमस्कार। श्री रतनलाल कंवरलाल पाटनी, राजकीय स्नातकोत्तर महाविद्यालय किशनगढ़ के यूट्यूब चैनल सीसीई राजकिशनगढ़ पर आप सभी स्टूडेंट्स का स्वागत है। स्टूडेंट्स, मैं महेंद्र कुमार वर्मा, सहायक आचार्य, व्यावसायिक प्रशासन विभाग। स्टूडेंट्स, आज के इस वीडियो लेक्चर में हम बीकॉम पार्ट थर्ड के प्रिंसिपल ऑफ मार्केटिंग के अंतर्गत थोक व्यापारियों और जो मध्यस्थ जो होते हैं उनका उन्मूलन, यानी कि थोक व्यापारी उत्पादक और उपभोक्ता के बीच की जो कड़ी है वो रहनी चाहिए या नहीं रहनी चाहिए, इसके ऊपर आज हम डिस्कस करेंगे। तो सबसे पहले अगर हम बात करें कि थोक व्यापारियों के का होना ना होना क्या आवश्यक है या नहीं है, तो जैसा कि आप जानते हैं कि मध्यस्थ के रूप में थोक व्यापारी विशेष चर्चा का विषय बना हुआ है। आज थोक व्यापारी व्यावसायिक जगत में में सामान्य चर्चा का विषय न होकर वाद विवाद का रूप धारण करता जा रहा है। कुछ व्यक्तियों का यह कहना है कि थोक व्यापारी उत्पादक तथा उपभोक्ताओं के बीच अनावश्यक कड़ी हैं, जिन्हें जितना जल्दी हो सके हटा देना चाहिए। वे ही उत्पादक एवं उपभोक्ता मूल्यों में अंतर के कारण है। जबकि कुछ अन्य लोगों का मत है कि थोक व्यापारी उत्पादक, फुटकर व्यापारी एवं समाज के हित में अनेक सेवाएँ देते हैं, अतः उन्हें हटा देना उचित नहीं है। तो स्टूडेंट्स, मतलब यह दोनों ही पक्ष अपना अपना पक्ष रख रहे हैं कि ये जरूरी भी है या जरूरी नहीं है। एक पक्ष इसको जरूरी मानता है, दूसरा इसे अनावश्यक मानता है। तो हम सबसे पहले बात करेंगे थोक व्यापारियों के उन्मूलन के पक्ष में तर्क, कि जो लोग इन्हें हटाने की बात कर, कर रहे हैं थोक व्यापारियों को, तो वो अपने उस तर्क में, अपने उस पक्ष में कौन-कौन से तर्क देते हैं, हम उनकी यहाँ बात कर रहे हैं। तो थोक व्यापारी अनावश्यक है, थोक व्यापारी वितरण का एक बेकार माध्यम है और उसे हटा देना चाहिए। थोक व्यापारी हमारे द्वारा किए क्रय की जाने वाली वस्तुओं के मूल्यों में अत्यधिक एवं अनुचित वृद्धि करते हैं। तरह तरह के ऐसे जो तर्क हैं या आक्षेप हैं ये थोक व्यापारियों पर लगाए जाते हैं। तो जो इसके पक्ष में जो लोग हैं वो क्या-क्या तर्क देते हैं, जिसमें सबसे पहला है सामान्य तर्क, यानी कि जनरल जो आम व्यक्ति सोचते हैं इसके बारे में कि थोक व्यापारियों का होना ना होना कितना उचित है। तो सामान्य तर्क में जो सबसे पहला पॉइंट है, जो ये तर्क देते हैं, थोक व्यापारी उत्पादक एवं उपभोक्ता के बीच दीवार है।
एक सामान्य व्यक्ति सर्वप्रथम यह तर्क प्रस्तुत करता है कि थोक व्यापारी उत्पादक एवं उपभोक्ता के बीच अनावश्यक दीवार है। थोक व्यापारियों के अभाव में उत्पादक अपने श्रृंखलाबद्ध दुकानें खोल सकते हैं और उपभोक्ताओं से सीधा संपर्क बना सकते हैं। यदि उत्पादक फुटकर व्यापारी के माध्यम से माल का विक्रय करे तो भी यह उपभोक्ताओं के अधिक निकट आ सकता है। किंतु थोक व्यापारी की नियुक्ति करने पर उत्पादक का उपभोक्ताओं से कोई विशेष संपर्क नहीं रह पाता और वह उत्पादक एवं उपभोक्ताओं के बीच अनावश्यक रूप से आ जाता है। दूसरा जो उसका तर्क है, वो है थोक व्यापारी वस्तुओं के मूल्यों में वृद्धि करते हैं। थोक व्यापारी वस्तुओं के मूल्यों में अनावश्यक वृद्धि करते हैं। एक राज्य में भी सर्वेक्षण के आधार पर यह ज्ञात हुआ था कि थोक व्यापारी के कारण वस्तुओं के मूल्यों में लगभग 70 से 80 प्रतिशत की वृद्धि हो जाती है। शाही कृषि आयोग ने कई वर्षों पूर्व ये कहा भी था कि वे मध्यस्थ हैं जो उत्पादक एवं उपभोक्ता के खून को चूस चूस कर मोटे होते जा रहे हैं, अतः उन्हें जितना जल्दी हो सके समाप्त कर देना चाहिए। यहाँ यहाँ पर मध्यस्थों को खून चूस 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 कर मोटे होना बताया गया है और उन्हें जितना जल्दी हो सके समाप्त कर देने का तर्क वो देते हैं। थर्ड जो पॉइंट है वो है अनावश्यक मध्यस्थ। बहुत से दलाल आड़ती व थोक व्यापारी ऐसे हैं जिनके उत्पादक से उपभोक्ता को माल पहुँचाने में कोई आवश्यकता नहीं है। ऐसे मध्यस्थ अनावश्यक ही बीच में कमीशन खाते हैं। वास्तव में व्यवसाय में प्राय इनका स्थान सड़क के किनारे बने हुए उन अनेक अनावश्यक स्टोनों की, स्टेशनों की तरह है, जहाँ माल के निर्माताओं से उपभोक्ताओं तक की यात्रा में उन्हें अनावश्यक रूप से रोक लिया जाता है। तो स्टूडेंट, ये हुए सामान्य तर्क जो एक आम इंसान सोचता है। अब अगर हम बात करें उत्पादकों या निर्माताओं के दृष्टिकोण में तर्क, यानी कि उत्पादक और निर्माता इस बारे में क्या तर्क देते हैं कि फुटकर थोक व्यापारी होने चाहिए या नहीं होने चाहिए, जिसमें पहला पॉइंट है अधिक लाभ। निर्माताओं की दृष्टि से थोक व्यापारियों के उन्मूलन के संबंध में ये तर्क दिया जा सकता है कि वे स्वयं उपभोक्ताओं को या फुटकर व्यापारियों को माल का विक्रय कर अधिक लाभ प्राप्त कर सकेंगे। दूसरा जो तर्क वो देते हैं, ग्राहकों का प्रत्यक्ष ज्ञान। निर्माताओं की दृष्टि से दूस, दूसरा महत्वपूर्ण तर्क यह है कि वे स्वयं बाजार में बाजार अनुसंधान करके ग्राहकों एवं बाजार की जानकारी प्राप्त कर सकते हैं। वे केवल थोक व्यापारी पर निर्भर नहीं रहना चाहते। तीसरा जो इसका तर्क है वह कुशलतापूर्वक विक्रय। थोक व्यापारियों के अभाव में निर्माता स्वयं यदि फुटकर व्यापारी तक फुटकर व्यापारियों तक पहुंचे तो थोक व्यापारियों की अपेक्षा ज़्यादा अच्छी तरह से ज़्यादा माल विक्रय कर सकते हैं। वे बड़े पैमाने पर विज्ञापन एवं विक्रय संवर्धन के साधनों का प्रयोग कर अधिक कुशलतापूर्वक माल विक्रय कर सकते हैं।
फोर्थ जो पॉइंट है वो है स्वयं के ब्रांड की वस्तु का विक्रय। प्राय थोक व्यापारी अपने निर्माता के ब्रांड की वस्तु का ही विक्रय करना अधिक पसंद नहीं करता, बल्कि अपने स्वयं के ब्रांड की वस्तु को विक्रय करना अधिक पसंद करता है। किंतु थोक व्यापारी के हट जाने से निर्माता आसानी से अपने ब्रांड की वस्तु का विक्रय कर सकता है। फिफ्थ पॉइंट है भंडारण क्षमता में वृद्धि। अब कई उत्पादकों ने अपने माल संग्रह के लिए भंडारों की व्यवस्था कर ली है। वे माल के संग्रह के लिए थोक व्यापारियों पर निर्भर नहीं है। सरकार भी इस क्षेत्र में बहुत कुछ सहायता प्रदान करने लगी है तथा सरकारी गोदाम किराए पर उपलब्ध हो जाते हैं। इससे जो उत्पादक है वो बहुत कम मात्रा में या बहुत कम समय के लिए ही थोक व्यापारियों पर निर्भर रहते हैं। छठा पॉइंट है वित्तीय क्षमता में वृद्धि। आजकल उत्पादक थोक व्यापारियों के वित्तीय साधनों पर भी निर्भर नहीं है। बैंक एवं अन्य कई वित्तीय संस्थाएँ उत्पादकों को अधिक सहायता देने को तत्पर रहती हैं। कंपनी के प्रारूप के प्रचलन से एक संस्था के वित्तीय साधनों में विशेष सोच पाई जाने लगी है। इससे फुटकर व्यापारी को माल का उधार विक्रय करना भी संभव हो जाता है। अगला पॉइंट है निर्माताओं के फुटकर व्यापार गृह। आजकल निर्माताओं के कई फुटकर व्यापार गृह हैं, जैसे कि विभागीय भंडार, श्रृंखला भंडार एवं उपभोक्ता सहकारी भंडार। ये सब खुलने के कारण वे डाक द्वारा व्यापार भी करने लगते हैं। परिणाम स्वरूप वे थोक व्यापारियों एवं फुटकर व्यापारियों पर अपने माल के विक्रय के लिए पूर्णतः आश्रित नहीं हैं। नेक्स्ट पॉइंट है कुशल यातायात एवं संदेश वाहन के साधनों का विकास। निर्माताओं के दृष्टिकोण से यह तर्क भी दिया जा सकता है कि आजकल कुशलतम यातायात एवं संदेश वाहन के साधन उपलब्ध हैं। अतः वे फुटकर व्यापारी को तुरंत ही माल भेज सकते हैं और फुटकर व्यापारी को माल के संग्रह की कठिनाई से मुक्त कर सकते हैं। अगला जो तर्क है वो है फुटकर व्यापारियों के दृष्टिकोण से तर्क कि फुटकर व्यापारी थोक व्यापारियों के उन्मूलन के संबंध में क्या तर्क देते हैं। इसमें पहला पॉइंट है थोक व्यापारी अनुचित लाभ लेते हैं। फुटकर व्यापारियों का यह तर्क है कि थोक व्यापारी उचित कमीशन पर माल का सौदा नहीं करते, वरन उनका लाभ भी बहुत अधिक होता है। कृषि वस्तुओं के विपणन के संबंध में तो यह अनुमान भी लगाया जाता है कि थोक व्यापारियों का कमीशन काफ़ी प्रतिशत बढ़ जाता है। दूसरा जो इसका तर्क है, थोक व्यापारी फुटकर व्यापारी की आवश्यकता की तुरंत पूर्ति नहीं कर सकते।
या नहीं कर सकते हैं या नहीं करते। प्राय थोक व्यापारियों के पास बहुत ज़्यादा मात्रा में स्टॉक नहीं होता। परिणाम स्वरूप वे फुटकर व्यापारियों को आवश्यकता अनुसार तुरंत माल नहीं बेच सकते। इसलिए भी फुटकर व्यापारियों की दृष्टि में थोक व्यापारियों का कोई विशेष महत्व नहीं है। तीसरा जो तर्क है वह है पर्याप्त कुशल सेवाओं का अभाव। कई थोक व्यापारी कितने ही फुटकर व्यापारियों को व्यापार से संबंधित पर्याप्त सेवाएँ भी उपलब्ध नहीं कराते। इसी कारण कई फुटकर व्यापारी किसी विशेष थोक व्यापारी से माल खरीदना आवश्यक नहीं समझते। अतः वे प्रत्यक्ष रूप से निर्माताओं से माल क्रय करना अधिक लाभप्रद समझते हैं। फोर्थ जो पॉइंट है वो है पर्याप्त, थर्ड जो पॉइंट है वो है पर्याप्त कुशल सेवाओं का अभाव। कई थोक व्यापारी कितने ही फुटकर व्यापारियों को व्यापार से संबंधित पर्याप्त सेवाएँ भी उपलब्ध नहीं कराते। इसी कारण कई फुटकर व्यापारी किसी विशेष थोक व्यापारी से माल खरीदना आवश्यक नहीं समझते। फोर्थ पॉइंट है अपर्याप्त साख सुविधाएँ। प्राय ये कहा जाता है कि थोक व्यापारी फुटकर व्यापारियों को पर्याप्त साख सुविधाएँ देते हैं, किंतु वास्तव में थोक व्यापारी साख सुविधाएँ कुछ एक गिने चुने फुटकर व्यापारियों को ही दे पाते हैं। सामान्य फुटकर व्यापारी उनके साख सुविधाओं से वंचित रह जाता है। फिफ्थ पॉइंट है मुनाफाखोरी एवं जमाखोरी की प्रवृत्ति। कई थोक व्यापारियों पर फुटकर व्यापारी वर्ग का यह भी दोषारोपण करते हैं कि वे अपने पास माल जमा करके मुनाफाखोरी करते हैं। वे अपनी इच्छा अनुसार ही व्यापारियों को माल का विक्रय करते हैं। माल की पूर्ति में जब कमी आती है, जब वे अपने मित्रों एवं रिश्तेदारों को ही माल का विक्रय करते हैं। परिणाम स्वरूप वे स्वयं मुनाफाखोरी करने के लिए दूसरों की मुनाफाखोरी करने को प्रोत्साहित करते हैं। अगला जो तर्क है वो है विक्रय के बाद सेवा का अभाव। थोक व्यापारी विक्रय के बाद सेवा देने का आश्वासन देते हैं, किंतु प्राय वे अपने फुटकर व्यापारियों को विक्रय के बाद सेवा प्रदान नहीं कर पाते। परिणाम स्वरूप फुटकर व्यापारी अपने ग्राहकों को भी सेवा प्रदान नहीं कर सकते और ग्राहकों के साथ धोखा होता है। उपयुक्त तर्कों से यह स्पष्ट होता है कि थोक व्यापारी का एक आधुनिक बाजार में कोई महत्वपूर्ण स्थान नहीं है। ऐसी स्थिति में उन्हें हटा देना ही उचित है। किंतु हमें यह भी ध्यान रखना चाहिए या किसी भी निष्कर्ष में पहुँचने से पूर्व विपक्षी विचारों एवं तर्कों का भी अध्ययन हमें पता होना चाहिए कि इसके विपक्ष में कौन-कौन से तर्क हैं। तो जो थोक व्यापारियों के उन्मूलन के विपक्ष में, यानी कि जो पक्ष ये चाहते हैं कि थोक व्यापारी बने रहे, उनका उन्मूलन ना हो, वे क्या तर्क देते हैं? जहाँ एक और यह विचारधारा बलशाली होती जा रही है कि थोक व्यापारी अनावश्यक मध्यस्थ हैं, उन्हें हटा देना चाहिए, वहाँ दूसरी ओर यह भी कहा जाता है या तर्क दिया जाता है कि थोक व्यापारी उत्पादक या उपभोक्ता के बीच एक आवश्यक मध्यस्थ हैं। उनके द्वारा प्रदत्त सेवाओं एवं विशिष्टीकृत ज्ञान के कारण उनकी मध्यस्थता अति आवश्यक है। एक प्रसिद्ध विद्वान क्लार्क ने स्पष्ट शब्दों में कहा था कि मध्यस्थों को हटाने संबंधी अधिकांश तर्क इस गलत धारणा से उत्पन्न होते हैं कि जितने कम मध्यस्थ होंगे, माल उतना ही जल्दी कुशलतापूर्वक एवं मितव्ययिता के साथ उत्पादक से उपभोक्ता को पहुँचाया जा सकेगा। उनका यह तर्क उत्पादन में इस विषय पर विवाद नहीं होता कि श्रम विभाजन से अच्छा एवं सस्ता उत्पादन होता है, लेकिन बहुत से ये भूल जाते हैं कि विशिष्टीकरण एवं श्रम विभाजन के लाभ उत्पादन के समान वितरण में भी प्राप्त किए जा सकते हैं। तो स्टूडेंट, हम जैसे पहला पॉइंट जब हम देख रहे हैं या निर्माताओं या उत्पादकों के दृष्टिकोण से तर्क, यानी कि निर्माता और दृष्टिकोण क्या तर्क देते हैं थोक व्यापारियों के उन्मूलन के विपक्ष में, जिसमें पहला पॉइंट है संपर्क संख्या में वृद्धि। थोक व्यापारियों के उन्मूलन से निर्माताओं की संपर्क संख्या में वृद्धि हो जाएगी। यद्यपि विक्रय की मात्रा पूर्ववत ही बनी रहेगी, परंतु अगर हम बात करें कि दूसरे शब्दों में कि एक निर्माता को थोक व्यापारियों के अभाव में कई फुटकर व्यापारियों को माल का विक्रय करना पड़ेगा, जिससे निर्माता की संचालन लागत में वृद्धि होगी। दूसरा जो तर्क है वह है संग्रह की समस्या। थोक व्यापारी के उन्मूलन से संग्रह की समस्या भी निर्माता के सामने उपस्थित होगी तथा उसके लिए कितने ही अतिरिक्त धन की आवश्यकता करनी होगी। तीसरा जो पॉइंट है वह है विशिष्ट ज्ञान का अभाव। निर्माताओं को वितरण के संबंध में इतना ज्ञान नहीं है जितना कि थोक व्यापारियों को। थोक व्यापारी मांग, फैशन तथा व्यापारिक परिस्थितियों के संबंध में सही अनुमान लगा सकते हैं, जिसका लाभ थोक व्यापारी को, थोक व्यापारी की अनुपस्थिति में निर्माता को भी प्राप्त हो सकता है। फोर्थ पॉइंट है वित्तीय समस्याओं की संभावना। थोक व्यापारी के अभाव में निर्माता के समक्ष वित्तीय समस्या भी आ सकती है। थोक व्यापारियों के हटा देने पर उनसे जो अग्रिम भुगतान व जमानत की राशि प्राप्त होती है वह उनके अभाव में प्राप्त न हो सकेगी, यानी कि उनके सामने वित्तीय समस्याएँ खड़ी हो जाएँगी। फिफ्थ पॉइंट है प्रमापीकरण, प्रमाणीकरण एवं पैकिंग एवं श्रेणीयन का भार। थोक व्यापारी के उन्मूलन से निर्माता को प्रमापीकरण, पैकिंग एवं श्रेणीयन का कार्यभार भी स्वयं को उठाना पड़ेगा। इससे विक्रय एवं वितरण व्ययों में वृद्धि होगी, जो अंततः वस्तु की विक्रय लागत में वृद्धि करेंगे। अगला जो तर्क है फुटकर व्यापारियों के दृष्टिकोण से कि फुटकर व्यापारी थोक व्यापारियों के उन्मूलन को, उन्मूलन के विपक्ष में क्या तर्क देते हैं, जिसमें जो उन्होंने पहला जो तर्क दिया है वह भारी स्टॉक संग्रह। फुटकर व्यापारियों की दृष्टि से थोक व्यापारी एक आवश्यक मध्यस्थ है। थोक व्यापारियों के अभाव में उन्हें भारी मात्रा में स्टॉक एकत्रित करके रखना पड़ेगा, जो उनके लिए कठिन है। यद्यपि कई उत्पादक अपने फुटकर व्यापारियों को आवश्यकता अनुसार तत्काल माल की पूर्ति कर सकते हैं, किंतु सभी उत्पादक ऐसा करने में असमर्थ रहते हैं।
अगला है भारी पूंजी की आवश्यकता। थोक व्यापारी को हटाने से भारी मात्रा में स्टॉक एकत्रित करने से फुटकर व्यापारियों को भारी पूंजी की आवश्यकता होगी, जो सीमित साधन वाले फुटकर व्यापारी नहीं जुटा सकते। अगला पॉइंट है अनेक निर्माताओं से संपर्क आवश्यक। थोक व्यापारी के अभाव में फुटकर व्यापारी को स्वयं ही निर्माताओं से माल क्रय करने के लिए संपर्क स्थापित करना होगा। उसे विभिन्न निर्माताओं की वस्तु एक स्थान पर उपलब्ध नहीं हो सकेगी। परिणाम स्वरूप फुटकर व्यापारी की कार्य संचालन लागत यानी कि ऑपरेटिंग कॉस्ट बढ़ जाएगी। अगला है यातायात की समस्या। फुटकर व्यापारी द्वारा प्रत्यक्ष रूप से निर्माता से संपर्क स्थापित कर माल क्रय करने से फुटकर व्यापारी को यातायात की समस्या का भी सामना करना पड़ेगा। प्राय थोक व्यापारी के अभाव में फुटकर व्यापारी को स्वयं को यातायात की व्यवस्था करनी पड़ेगी। अगला है भारी जोखिम। थोक व्यापारी के अभाव में फुटकर व्यापारी को माल का स्टॉक करके रखना पड़ता है तो माल के मूल्य में होने वाले उतार चढ़ाव की जोखिम फुटकर व्यापारी को उठानी पड़ेगी। उसी प्रकार फैशन के परिवर्तन या माल न बिकने पर होने वाली हानि की जोखिम भी उसे उठानी होगी। अगला पॉइंट है गोदाम की समस्या। थोक व्यापारी के उन्मूलन से एक नई समस्या गोदाम की समस्या भी उत्पन्न होगी। फुटकर व्यापारी को प्रत्यक्ष रूप से निर्माता से माल क्रय करना पड़ेगा, अतः गोदाम की समस्या का जन्म होना स्वाभाविक है, यानी कि इसमें भंडारण की समस्या उसके सामने आ जाएगी। सातवां पॉइंट है विशिष्ट ज्ञान। थोक व्यापारी के उन्मूलन से फुटकर व्यापार को उसके विशिष्ट ज्ञान का लाभ उपलब्ध नहीं हो सकेगा। इसलिए कुछ लोग अपना यह तर्क देते हैं कि विशिष्ट व्यक्ति की को अवश्य स्थान मिलना चाहिए। तो स्टूडेंट्स, अगर अब हम निष्कर्ष की बात करें तो दोनों ही पक्ष एवं विपक्ष के तर्कों का अध्ययन करके या ये स्पष्ट हो जाता है कि कुछ कारणों से थोक व्यापारी अलाभकारी हैं तो कुछ अन्य कारणों से उनका हमारी अर्थव्यवस्था एवं व्यावसायिक जगत में महत्वपूर्ण स्थान है। जो व्यक्ति थोक व्यापारियों के उन्मूलन का पक्ष लेते हैं वे थोक व्यापारियों के प्रदत्त सेवाओं को भूल जाते हैं तथा उन सेवाओं के महत्व को समझते नहीं हैं। वे उनके विशिष्टीकृत ज्ञान से प्राप्त होने वाले लाभों को ध्यान में नहीं रखते। वे इस बात को भी भूल जाते हैं कि हम केवल थोक व्यापारियों को ही समाप्त कर सकते हैं। संभवतः कुछ उत्पादक या निर्माता स्वयं थोक व्यापारी का उन्मूलन करने के लिए थोक व्यापारियों के कार्य स्वयं करने होंगे। तो इससे हम ये समझ सकते हैं कि दोनों ही जो चीज़ें हैं उसमें हमने हमको एक बैलेंस की स्थिति रखनी पड़ेगी और दोनों ही तर्कों पर विचार करके हमें निर्णय लेना होगा। तो आज के इस वीडियो में इतना ही। धन्यवाद।